Good morning students. Welcome to you R. Will Public School. Online study. Today's subject is G.T. Lesson 1. Living and Non-Living Things. Living things, जो सास लेते हैं. Non-living things, जो सास नहीं लेते हैं. Are living, things can grow. Breathe, eat and move on its own. And non-living things cannot grow. Breathe, eat and move on its own. All living things, जो सास लेते हैं, grow, बढ़ते हैं, breathe, eat, खाते हैं, move, घूमते फिरते हैं, अपने इधर उधर को आते जाते हैं. Long living things, जो grow नहीं करते हैं, बढ़ते नहीं हैं, eat, खाना नहीं खाते हैं, move, अपनी जगए से दूसी जगए को जा नहीं सकते हैं, घूम नहीं सकते हैं. Take the living things and cross the non-living things. अब भी आपके picture दी गई है, इसमें आपको कुछ चीजे ऐसी हैं, जो living things हैं, और कुछ हैं, जो non-living things हैं, जो सास लेते हैं, खाना खाते हैं, उनमें से जो आपकी picture होगी, उसमें आपको क्या करना है? टिक दा, जो सास लेते हैं, उसमें टिक लगाना पड़ेगा, जो खाना या खाते नहीं, उल नहीं सकते हैं, उनमें आपको cross करना है, जैसे आपका telephone है, ये सास नहीं लेता है, तो इसमें क्या करेंगे? आप cross करेंगे, इन्वेलब है, उसमें cross करेंगे, ये आपका है octopus, ये पानी में रहती है, फिश है, इसको right करेंगे, ये पानी में रहती है, सास लेती है, इसलिए आपकी ये chair है, ये सास नहीं लेती है, इसलिए cross करेंगे, ये word है, इसमें आप tick लगाएंगे, कि ये उरती है, move करती है, ये इसमें आपका है computer, यह electronic चीज है, तो इसको cross करेंगे, monkey, जो खाना भी खाता है, eating करता है, running करता है, दोड़ता है, jumping करता है, तो इसमें आप करेंगे tick, यह face है, why है, इसमें right लगाएंगे, कि यह खाना खाता है, breathe करता है, move करता है, यह bad है, इसको आप cross करेंगे, यह जो है, लेटने के काम आता है, okay student, आप show your work, in a book में, tick the cross में, आप यह अपना face, फिल करेंगे, okay, gk book में, standard ukz, okay,